नमस्कार, मैं हरिशंकर, शिक्षा एवं प्रशिक्षण आंचलिक संस्थान मैसूर से आप सभी विद्यार्थियों व दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं आठवीं कक्षा की Hindi पाठ्यपुस्तक दूर्वा भाग तीन में संकलित एक गद्य पाठ लेकर उपस्थित हुआ हूँ। जैसा हम सभी जानते हैं, लोगों की अलग-अलग रुचियाँ होती हैं। कोई फुटबॉल खेलना पसंद करता है तो कोई क्रिकेट, किसी को खाना बनाना पसंद है तो किसी को गीत गाना, किसी को चित्र बनाना पसंद है तो किसी को नृत्य करना। आप सबकी भी अलग-अलग रुचि होगी। आज हम ऐसे ही एक व्यक्तित्व के बारे में पाठ पढ़ने वाले हैं जिसका शीर्षक है बच्चों के प्रिय केशव शंकर पिल्लै। पाठ की लेखिका हैं आशा रानी वोरा। आइए पाठ का आदर्श वाचन शुरू करते हैं। चौदहवां पाठ, बच्चों के प्रिय केशव शंकर पिल्लै। बच्चों, तुम डाक टिकट, पुराने सिक्के आदि जमा करते हो ना? छोटी लड़कियां गुड़ियों का भी संग्रह करती हैं, लेकिन ढेर सारी गुड़ियों का संग्रह करना उनके लिए मुश्किल है, क्योंकि एक तो गुड़ियां महंगी होती हैं, दूसरे उन्हें सुरक्षित रखने के लिए जगह भी ज़्यादा चाहिए। लेकिन क्या तुमने कभी किसी बड़ी उम्र के पुरुष को गुड़ियों का संग्रह करते देखा है? यहाँ मैं तुम्हें उस व्यक्ति के बारे में बताने जा रही हूँ जिसने दो चार पाँच दस नहीं पाँच हजार से भी अधिक गुड़ियों का संग्रह किया है। सारी दुनिया में घूम घूम कर विभिन्न देशों से भांति भांति की रंग बिरंगी खूबसूरत गुड़ियों का संग्रह। जानते हो, ये इतनी सारी गुड़ियां उसने अपने लिए नहीं इकट्ठी की। देश विदेश की भिन्न भिन्न वेशभूषा में सजी अपने अपने देश के तौर तरीकों वाली खूबसूरत गुड़ियाएं उसने भारतीय बच्चों के लिए ही जमा की हैं। इन गुड़ियों को उसने दिल्ली के एक विशाल संग्रहालय में इस तरह सजा रखा है कि बच्चे उन्हें देख सकें। उन्हें बच्चों से प्रेम था, इतना कि वह उनकी खुशी के लिए और भी बहुत सारे काम करते थे और सुबह से शाम तक इन्हीं कामों में लगे रहते थे।
इस व्यक्ति का नाम था केशव शंकर पिल्लै। वही शंकर पिल्लै जो लंबे समय तक शंकर्स वीकली के लिए कार्टून बनाते रहे थे। वे बच्चों के लिए प्यारी प्यारी पुस्तकें और पत्रिकाएँ निकालते थे। उनके लिए चित्रकला प्रतियोगिताएँ आयोजित करते थे। सिर्फ भारत के ही नहीं, बल्कि सारी दुनिया के बच्चे उन्हें जानते हैं। बच्चे ही उनकी कमजोरी थे और बच्चे ही उनकी ताकत। केशव शंकर पिल्लै का जन्म 1902 में त्रिवेंद्रम में हुआ था। त्रिवेंद्रम विश्वविद्यालय से बीए करने के बाद उन्होंने मुंबई में सिंधिया शिपिंग कंपनी के संस्थापक के निजी सचिव के रूप में नौकरी की। साथ ही साथ कानून का अध्ययन और चित्रकला का अभ्यास भी चलता रहा। कार्टून बनाना उनकी हॉबी थी। बॉम्बे क्रॉनिकल में उनके कुछ कार्टून छपे तो उन्हें हिंदुस्तान टाइम्स में कार्टूनिस्ट की नौकरी मिल गई। 1932 से 1946 तक उन्होंने वहां काम किया। वे भारत के पहले कार्टूनिस्ट थे जिन्हें किसी पत्र ने पूरे समय के लिए नौकरी दी थी। देश विदेश की बड़ी बड़ी हस्तियों पर बनाए उनके कार्टूनों ने सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा और शंकर पिल्लै प्रसिद्ध होते गए। प्रतिभा छुपी नहीं रह सकती, उसे प्रकट होना ही था। 1946 में वे इंडियन न्यूज़ क्रॉनिकल में चले गए, जो अब इंडियन एक्सप्रेस है। फिर शीघ्र ही उन्होंने अपनी पत्रिका शंकर्स वीकली निकालनी शुरू कर दी। यह अपने ढंग की पहली और अनूठी कार्टून पत्रिका थी। शंकर्स वीकली के बड़ा साहब और मेम साहब शीर्षक नियमित कार्टूनों में बड़े लोगों की खोखली दुनिया पर हास्य व्यंग्य को बहुत पसंद किया गया। लगभग 25 साल पहले इन बड़े लोगों को इनके हाल पर छोड़ शंकर बच्चों की ओर झुक गए। उन्हें लगा, ये सुंदर प्यारे प्यारे भोले भाले बच्चे कितने उपेक्षित हैं, क्यों ना इनके लिए, इनकी खुशी के लिए ही काम किया जाए। कलाकार तो भावुक होते ही हैं। बच्चों के प्रति उनके मन में जो प्रेम उमड़ा तो वे उन्हीं के ख्यालों में डूबते चले गए। उन्होंने पहली बार शंकर्स वीकली द्वारा 1948 में बाल चित्रकला प्रतियोगिता का विचार लोगों के सामने रखा। विचार नया था, बच्चों के हित का, इसलिए लोगों ने उसे बहुत पसंद किया। उस समय देश के प्रधानमंत्री और बच्चों के प्यारे चाचा नेहरू को भी यह विचार अच्छा लगा।
उन्नीस सौ उनचास में पहली अंतर्राष्ट्रीय बाल चित्रकला प्रतियोगिता हुई। 1950 में शंकर्स वीकली के बाल विशेषांक में श्री नेहरू ने लिखा था, अनेक देशों के बच्चों की यह फौज अलग-अलग भाषा, वेशभूषा में होकर भी एक जैसी ही है। कई देशों के बच्चों को इकट्ठा कर दो, वे या तो खेलेंगे या लड़ेंगे, और यह लड़ाई भी खेल जैसी ही होगी। वे रंग, भाषा या जाति पर कभी नहीं लड़ेंगे। शंकर पिल्लै का उद्देश्य भी यही था, संसार भर के बच्चों को निकट लाना। इसके बाद हर वर्ष शंकर्स वीकली के बाल विशेषांक निकलते रहे। हर वर्ष यह प्रतियोगिता होती रही और उसमें भाग लेने वाले बच्चों की संख्या भी बढ़ती रही। शंकर चित्रकला प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए ढाई साल से 16 साल के बच्चे भारत के स्कूलों में तैयारी करते रहते हैं। भारत के बाहर भी लगभग 100 देशों के बच्चे हर वर्ष इस अंतर्राष्ट्रीय बाल चित्रकला प्रतियोगिता में भाग लेते हैं। सन 1970 में 103 देशों से कुल एक लाख नब्बे हजार बच्चों ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया था और 18 देशों के 22 बच्चों ने नेहरू स्वर्ण पदक जीता था। कुल चार सौ बयासी पुरस्कार दिए गए थे, जिनमें से 50 पुरस्कार लेखन के लिए और शेष चित्रकला के लिए थे। नेहरू जी जब तक जीवित रहे, इस वार्षिक पुरस्कार वितरण समारोह में मुख्य अतिथि बने और बाल लेखकों और बाल चित्रकारों के साथ तस्वीरें खिंचवाते रहे। बच्चों की प्रतिभा के विकास में उनकी भी गहरी रुचि थी, इसीलिए शंकर पिल्लै के इस कार्य को उन्होंने प्रोत्साहन और सरकारी सहायता दिलवाई। आज नई दिल्ली में चिल्ड्रन बुक ट्रस्ट बाल पुस्तकालय गुड़िया घर है, एक नया हॉबी सेंटर है। शंकर ने जिस तरह सभी देशों की सुंदर कलापूर्ण गुड़ियों की खोज की, उसी तरह बच्चों के लिए विश्व भर की चुनी हुई हजारों पुस्तकों का भी एक संग्रह किया। उनका स्थापित किया हुआ चिल्ड्रन बुक ट्रस्ट हर वर्ष बहुत सारी पुस्तकों का प्रकाशन भी करता है। इन पुस्तकों में भारत की लोक कथाएं, पौराणिक कथाएं, पंचतंत्र और हितोपदेश की कहानियां तथा ज्ञान विज्ञान की कहानियां होती हैं, जिनकी छपाई का स्तर बहुत ऊंचा है। भारत की संस्कृति की इन कहानियों को देश की सभी भाषाओं में प्रस्तुत करने की योजना है।
देश में छपाई का स्तर ऊंचा हो, इसके लिए वे प्रशिक्षण कोर्स भी चलाते थे। उन्नीस सौ चौवन में शंकर को हंगरी की एक गुड़िया उपहार में मिली। वह गुड़िया इतनी सुंदर थी कि शंकर बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने विभिन्न देशों से ढेर सारी गुड़ियां ला लाकर भारतीय बच्चों के लिए जमा करनी शुरू कर दी। पहले उन्होंने अपनी गुड़ियों के इस संग्रह को कई जगह प्रदर्शनियां लगाकर बच्चों को दिखाया। जब गुड़ियों की संख्या बहुत ज़्यादा हो गई तो जगह-जगह प्रदर्शनियों में उन्हें ले जाना मुश्किल हो गया। ऐसे में कीमती गुड़ियों के खराब हो जाने का भी डर था। तब शंकर के मन में एक गुड़िया संग्रहालय बनाने का विचार आया। देश की राजधानी में बना विशाल गुड़िया घर उनके उसी विचार का परिणाम है। गुड़िया घर में अब एक वर्कशॉप भी खोल दी गई है, जहां भारतीय गुड़ियों का निर्माण होता है और फिर उन्हें विदेशी बच्चों को भेजा जाता है। हर साल उस गुड़ियाघर को देखने वाले भारतीय बच्चों की संख्या एक लाख से अधिक होती है। यहाँ लगभग पिचासी देशों के प्राचीन और आधुनिक गुड़ियों का आकर्षक संग्रह है। भारत के सभी राज्यों की गुड़ियां यहाँ एकत्रित हैं। इनके माध्यम से बच्चे भारत के हर राज्य के और विदेशों के रहन-सहन, तौर तरीकों, फैशन, वेशभूषाओं तथा रीति रिवाजों से परिचित हो सकते हैं। गुड़ियाघर के कुछ प्रमुख आकर्षण हैं हंगरी की ऊन कातती वृद्धाएं, टर्की की संगीतज्ञ टोली, स्पेन की प्रसिद्ध सांड से लड़ाई, जापान का चाय उत्सव और काबुकी नर्तकियां, इंग्लैंड का राजपरिवार और शेक्सपियर जैसे कवि, अफ्रीका के आदिवासी, भारत की सांस्कृतिक झांकियां और देश विदेश के बच्चों का कक्ष, चंद्रतल पर मानव आदि। ये गुड़ियाएं इतनी आकर्षक हैं कि हंसती बोलती, काम करती, चलती फिरती सजीव सी लगती हैं। बच्चे इनके बीच जाकर घंटों खो जाते हैं। इस संग्रहालय को एक दिन में अच्छी तरह देखा भी नहीं जा सकता और इसे कई बार देखने पर भी मन नहीं भरता। बच्चों का भरपूर मनोरंजन हो और देश विदेश के बारे में उनकी जानकारी बढ़े, गुड़िया घर की स्थापना के पीछे शंकर का यही उद्देश्य था। बच्चों के विकास के लिए शंकर की अगली योजनाएं थीं आर्ट क्लब और हॉबी सेंटर चलाना, भारत के बच्चे नामक पुस्तकों की एक लंबी सीरीज निकालना और हर वर्ष छुट्टियों में तीन चार कैंप लगाकर सारे भारत के बच्चों को एक जगह मिलने का अवसर देना। अपनी इस योजना को वे बच्चों का जनतंत्र नाम देना चाहते थे।
इस तरह केशव शंकर पिल्लै अपने बाल प्रेम और कृतियों से न सिर्फ भारत में बल्कि पूरे विश्व में विख्यात हो गए। दुनिया भर के बच्चों से उन्हें प्यार था तो देश विदेश के लाखों बच्चों का प्यार भी उन्हें मिला। आशा रानी वोरा। आपने इस पाठ के दौरान कुछ नए शब्दों पर गौर किया होगा, तो आइए इसके सामान्य अर्थ और वाक्य प्रयोग के बारे में जानते हैं। पहला शब्द निजी अर्थात व्यक्तिगत, जिसे अंग्रेजी में पर्सनल कहते हैं। वाक्य प्रयोग, हमें अपने निजी जीवन में अनुशासन का पालन करना चाहिए। दूसरा, हस्तियां अर्थात विशिष्ट लोग, जिसे अंग्रेजी में सेलिब्रिटीज कहते हैं। वाक्य प्रयोग, विद्यालय के समारोह में फिल्म जगत की कुछ जानी मानी हस्तियां उपस्थित थीं। तीसरा, उपेक्षित अर्थात जिसकी ओर पूरी तरह ध्यान न दिया जाए, जिसे अंग्रेजी में इग्नोर्ड कहते हैं। वाक्य प्रयोग, हमें बच्चों की शिकायतों को पूरी तरह उपेक्षित नहीं करना चाहिए। चौथा, अंतर्राष्ट्रीय अर्थात विभिन्न राष्ट्रों के बीच, जिसे अंग्रेजी में इंटरनेशनल कहते हैं। वाक्य प्रयोग, अंतर्राष्ट्रीय खेलों में भारत ने अपना नाम ऊंचा कर लिया है। पांचवां, कलापूर्ण अर्थात कला से युक्त, जिसे अंग्रेजी में आर्टिस्टिक कहते हैं। वाक्य प्रयोग, बच्चे कलापूर्ण बैग लेकर स्कूल जाना पसंद करते हैं। छठा, पौराणिक अर्थात पुराणों से संबंधित, जिसे अंग्रेजी में लेजेंडरी कहते हैं। वाक्य प्रयोग, रामायण महाभारत हमारे पौराणिक ग्रंथ हैं। सातवां, आकर्षक अर्थात मोहक, जिसे अंग्रेजी में अट्रैक्टिव कहते हैं। वाक्य प्रयोग, दुकान में रखी हुई पुस्तकें आकर्षक लग रही थीं। आठवां, एकत्रित अर्थात जमा की हुई, जिसे अंग्रेजी में कलेक्टेड कहते हैं। वाक्य प्रयोग, बाढ़ में फंसे हुए लोगों की सहायता के लिए पुराने वस्त्र एकत्रित किए गए। नवा, माध्यम अर्थात के द्वारा, जिसे अंग्रेजी में मीडियम कहते हैं। वाक्य प्रयोग, Hindi माध्यम में पढ़ने वाले बच्चों के लिए अंग्रेजी मुश्किल लगती है। दसवां, कृतियां अर्थात रचनाएं, जिसे अंग्रेजी में क्रिएशन कहते हैं। वाक्य प्रयोग, तुलसीदास की कृतियां विश्व भर में लोगों के दिल में बसते हैं। ग्यारहवां, संग्रहालय अर्थात वह स्थान जहां कई वस्तुएं इकट्ठी करके रखी जाती हैं, जिसे अंग्रेजी में म्यूजियम कहते हैं। वाक्य प्रयोग, संग्रहालय में देश विदेश की विशेष वस्तुएं एक साथ देखने को मिल जाती हैं। बारहवां, प्रदर्शनी अर्थात कुछ वस्तुओं को एक स्थान पर देखने के लिए रखना, जिसे अंग्रेजी में एग्जीबिशन कहते हैं। वाक्य प्रयोग, दशहरे की प्रदर्शनी देखने के लिए लोगों की लंबी कतारें देखी जा सकती थीं। आइए अब इस पाठ के मूल बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। पहली बिंदु, इस पाठ में केशव शंकर पिल्लै के व्यक्तित्व पर प्रकाश डाला गया है। केशव शंकर पिल्लै की हॉबी थी कार्टून बनाना और विश्व की सुंदर गुड़ियां इकट्ठा करना। बच्चे ही उनकी कमजोरी थी और बच्चे ही ताकत। दुनिया भर के बच्चों से उन्हें प्यार था। दूसरी बिंदु, इस पाठ में केशव शंकर पिल्लै के कार्यों पर प्रकाश डाला गया है। केशव शंकर पिल्लै ने बीए की पढ़ाई करने के बाद मुंबई में एक शिपिंग कंपनी में उन्होंने अपनी नौकरी की शुरुआत की। कार्टून बनाना उनकी हॉबी थी। हिंदुस्तान टाइम्स में कार्टूनिस्ट के रूप में काम किया, फिर इंडियन न्यूज़ क्रॉनिकल में चले गए, जो अब इंडियन एक्सप्रेस है। उन्होंने अपनी पत्रिका शंकर्स वीकली निकाली। यह अपने ढंग की पहली और अनूठी कार्टून पत्रिका थी। बड़ा साहब और मेम साहब शीर्षक नियमित कार्टूनों में बड़े लोगों की खोखली दुनिया पर हास्य व्यंग करते थे, जिसे लोगों ने बहुत पसंद किया। उन्होंने शंकर्स वीकली के द्वारा उन्नीस सौ उनचास में पहली अंतर्राष्ट्रीय बाल चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन किया। 1970 में 103 देशों से कुल एक लाख नब्बे हजार बच्चों ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया था और 18 देशों के 22 बच्चों ने नेहरू स्वर्ण पदक जीता था। उस समय देश के प्रधानमंत्री और बच्चों के प्यारे चाचा नेहरू जब तक जीवित रहे, इस वार्षिक पुरस्कार वितरण समारोह में मुख्य अतिथि बने और बाल लेखकों और बाल चित्रकारों के साथ तस्वीरें खिंचवाते रहे। उन्होंने केशव शंकर पिल्लै को प्रोत्साहन और सरकारी सहायता दिलवाई।
तीसरी बिंदु, इस पाठ में केशव शंकर पिल्लै का बच्चों के प्रति लगाव को दर्शाया गया है। केशव शंकर पिल्लै ने बच्चों के लिए विश्व भर की चुनी हुई हजारों पुस्तकों का संग्रह किया। उनका स्थापित किया हुआ चिल्ड्रन बुक ट्रस्ट हर वर्ष बहुत सारी पुस्तकों का प्रकाशन भी करता है। उन्होंने बच्चों के लिए विश्वविख्यात गुड़िया संग्रहालय बनाया जो देश की राजधानी दिल्ली में स्थित है। लगभग पिचासी देशों की प्राचीन और आधुनिक गुड़ियों का आकर्षक संग्रह उन्होंने किया। बच्चों के विकास के लिए केशव शंकर पिल्लै आर्ट क्लब और हॉबी सेंटर बनाना चाहते थे। भारत के बच्चे नामक पुस्तकों के एक लंबी सीरीज निकालना और हर वर्ष छुट्टियों में तीन चार कैंप लगाकर सारे भारत के बच्चों को एक जगह मिलने का अवसर देना चाहते थे। अपनी इस योजना को वे बच्चों का जनतंत्र नाम देना चाहते थे। विद्यार्थियों, अब हम इस पाठ में प्रयुक्त व्याकरणिक बिंदु पर चर्चा करते हैं। आइए इन दो वाक्यों को देखिए। मैंने एक गुड़िया इकट्ठा की। केशव शंकर पिल्लै ने पांच हजार गुड़ियां इकट्ठा की। इन दोनों वाक्यों में क्या अंतर दिखाई देता है? बिल्कुल सही सोचा है आपने। पहले वाक्य में एक गुड़िया है और दूसरे वाक्य में एक से अधिक गुड़ियां हैं। संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति वस्तु के एक से अधिक होने का या एक होने का पता चले उसे वचन कहते हैं। अर्थात संज्ञा के जिस रूप से संख्या का बोध हो उसे वचन कहते हैं। वचन के दो प्रकार हैं, एक वचन केवल एक, बहुवचन अनेक। जैसे बच्चा, बच्चे, पत्रिका, पत्रिकाएं, गुड़िया, गुड़ियां, कहानी, कहानियां, प्रतियोगिता, प्रतियोगिताएं, कथा, कथाएं। अब हम एक और वाक्य देखते हैं। अमीर महलों में और गरीब झोंपड़ी में रहता है। यहाँ एकदम अलग या उल्टी परिस्थिति है। जब किसी शब्द का विपरीत अर्थ दिया जाता है उस शब्द को विलोम शब्द कहते हैं। अर्थात एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। इसे विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। जैसे पुराना नया, मुश्किल, आसान, महंगी, सस्ती, सुरक्षित, असुरक्षित, सुबह, शाम, हित, अहित। प्रिय विद्यार्थियों, आशा करते हैं कि आपको ये पाठ पसंद आया होगा। केशव शंकर पिल्लै ने आपको प्रेरित भी किया होगा। हमने आपके लिए कुछ गतिविधियां लिखी हैं जिनके उत्तर आपको देने हैं। पहला, आपका सबसे पसंदीदा कार्य कौन सा है और क्यों? लगभग 80 से 100 शब्दों में लिखकर अपने मित्रों के साथ साझा करें। दूसरा, कुछ ऐसे लोगों के बारे में जानकारी इकट्ठा कीजिए जिन्होंने अपने काम से नाम कमाया हो। उनके नाम के आगे उनके काम का उल्लेख कीजिए। तीसरा, चिड़ियाघर, सिनेमाघर और किताब घर में से अपनी पसंद के किसी एक घर के बारे में अपने मित्र से अपने अनुभव को बताइए कि तुम्हें वह क्यों पसंद है। दिए गए लिंक को क्लिक करें और गुड़िया घर का आनंद लीजिए। चौथा, आपके घर के आसपास बेकार या अनुपयोगी समझकर कूड़ेदान या अन्य उपयुक्त जगह पर रख या फेंक देने वाली वस्तुओं का संग्रह करने वालों को क्या परेशानियां होती होंगी, वे इन वस्तुओं का क्या करते होंगे, इस संबंध में अपने घर के बड़ों से जानकारी इकट्ठा कीजिए। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। घर पर रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।